हत्याकांड की इकलौती गवाह सना कहती हैं, बेहोश होने तक सर मेरी परवाह करते हुए गाड़ी को बढ़ाते रहे। करीब आधे मिनट बाद कार पिलर से जा टकराई थी, जिसके बाद सर पीछे की ओर गिर गए और सिर एक ओर झुक गया था, लेकिन उनकी सांसें चल रही थीं। इस बीच सना ने अपनी जान को खतरा बताया है। उन्होंने कहा, जब तक हत्यारोपी प्रशांत चौधरी और संदीप को सजा नहीं मिल जाती है, तब तक उनकी जान का खतरा बना रहेगा। 28 सितंबर की देर रात गोमतीनगर इलाके में हुई विवेक तिवारी की हत्या मामले की इकलौती गवाह ने लखनऊ पुलिस का सफेद झूठ सामने लाकर रख दिया। पुलिस की थ्योरी थी कि घटना के वक्त कार संदिग्ध हालत में खड़ी मिली थी। पूछताछ करने पर जब विवेक ने उन्हें कॉन्स्टेबल कुचलने की कोशिश की तो कॉन्स्टेबल प्रशांत ने सेल्फ डिफेंस में फायर कर दिया। सना बताती हैं, कार तब नॉर्मल स्पीड में थी और सड़क के बाईं ओर चल रही थी। तब ऐसा कुछ भी नहीं था जो पुलिस को गोली चलाने पर मजबूर करें। हम एपल फोन की लॉन्चिंग से लौट रहे थे जब सफेद अपाचे सवार दो कॉन्स्टेबल गुस्से में हमारी कार की ओर आए। उन्होंने कार के सामने बाइक खड़ी कर दी। फिर पिछली सीट पर बैठा कॉन्स्टेबल संदीप कुमार उतरा। उसके हाथ में लाठी थी। वो हमें रोकना चाहते थे। हमें पता नहीं था कि आखिर हमें क्यों रोका जा रहा है। कुछ ही देर बाद लाठी वाला कांस्टेबल मेरी ओर से मुझे परेशान करने लगा। तब सर ने उसे हटाने की कोशिश भी की थी। चूंकि कार में महिला साथ थी, इसलिए सर ने एक जिम्मेदार शख्स की तरह गाड़ी धीरे धीरे आगे बढ़ाई। अगले ही पल सामने से दूसरे कांस्टेबल प्रशांत ने सर की ओर फायर कर दिया। सब कुछ एक मिनट के अंदर हुआ था। सना के मुताबिक गोली लगने के बाद भी विवेक आधे मिनट तक गाड़ी चलाते रहे, फिर कार पिलर से टकरा गई थी। इसके बाद सना गाड़ी से बाहर आई और मदद के लिए इधर उधर भागकर चिल्लाने लगी। लगभग पंद्रह मिनट बाद पुलिस की एक जीप आई। उन्होंने एम्बुलेंस को कॉल करने की कोशिश की, लेकिन काफी समय लग रहा था, जिसके बाद जीप में ही विवेक को अस्पताल ले जाया गया। लेकिन पुलिस की एक टीम सना को अपने साथ ले गई थी। तब उस गाड़ी में कोई लेडी कांस्टेबल नहीं थी। सना का यह भी कहना है कि अगर लोहिया अस्पताल के डॉक्टरों की सलाह मान ली गई होती तो शायद विवेक सर की जान बच सकती थी। उनकी गंभीर हालत को देखते हुए डॉक्टरों ने उन्हें पीजीआई ले जाने को कहा था।